महेंदर सिंह धोनी एक ऐसा नाम जो भारतिय क्रिकेट के मैदान में एक अद्वितिय और प्रिर्णा दायक किरदार को दर्शाता है। उनका जन्म 7 जुलाई 1987 को जारखंड के रांची शहर में हुआ था। उनके माता-पिता का नाम पंसिंह और देव की देवी था, जो सरकारी कर्मचारी थे और उनकी आमदनी सामान्य थी। धोनी का बचपन उनके लिए साधारित था, लेकिन उनकी अद्वितियता ने उन्हें हमेशा सुपरस्टार बनाए रखा। उन्होंने अपनी पढ़ाई रांची के स्थानिय स्कूल से की, जहां उन्होंने अपने पढ़ाई में भी उतकृष्टता प्राप्त की। धोनी का क्रिकेट में पहला कदम उनके पीटी शिक्षक के साथ हुआ जिन्होंने उन्हें विकेट कीपिंग के क्षेत्र में दिखा इससे उनका दिल बदल गया और वह फुटबॉल से क्रिकेट की ओर मुड़ गए उनका प्रतिष्ठान और क्षमता ने उन्हें राज्यस्तरिय क्रिकेट में खेलने का मौका दिया जिससे उनका करियर और भी सजग हो गया उनके खेलने के तरीके और रैनकी पार्टनर्शिप का साहस हर किसी को प्रभावित करता था उनकी अनूठी खेल कौशल ने उन्हें जल्दी ही राष्ट्री अस्तर पर पहुँचा दिया और उन्हें देशवासियों के बीच लोगप्रिय बना दिया उनके खिलाफ किये गए प्रतिसपर्दी उनकी मजबूत्ता को और भी बढ़ा देते थे उनके सफल करियर के पीछे उनके दोस्तों का बड़ा हाथ रहा जो हमेशा उनके साथ खड़े रहे और उन्हें सहारा दिया उनमें से कुछ नाम है जैसे जगमोहन धोनी, सुमित दुआ और अरुन पांडे जो धोनी के साथ ही खिलाडियों में थे हालांकि शुरुआती मैचों में होने वाली कुछ हानियों के बावजूद धोनी ने अपने कौशल और संघर शीलता से खुद को फिर से साबित किया और अपनी जगह बनाई धोनी की कप्तानी का सफर धोनी के सरवश्रेश्ट फिनिशरों में गिने जाने लगे धोनी के करियर में कई बेहतरीन स्कोर्स शामिल है जो ने उन्हें भारतिये क्रिकेट के इतिहास में एक बहुत बड़े खिलाडी बना दिया है महेंदर सिह धोनी ने अपने क्रिकेट करियर में कई शानदार रिकॉर्ड बनाए है जो उन्हें एक अद्वितिय खिलाडी बनाते हैं उनके बल्लेबाजी और कप्तानी में उनके अनेक अनूठे क्षणों ने क्रिकेट इतिहास में अपनी जगह बना ली है धोनी ने अपने बल्लेबाजी के माध्यम से भारत को कई मैचों में जीत दिलाई है और उनके रणों ने कई रिकॉर्ड्स को चूने का मौका दिया है उनकी बल्लेबाजी में आत्म निर्भरता और विवेकपूर्ण निर्णेों की मिसाले हैं जो ने उन्हें एक श्रेष्ट फिनिशर बना दिया है महेंदर सिंह धोनी के कप्तानी में भारत ने विश्व कप दो हजार साथ जीता और इससे उन्होंने देश को एक नया उत्कृष्टता स्तर दिखाया उन्होंने टीम को चैन्नाई सुपर किंग्स के कप्तान के रूप में भी सफलता प्रदान की जिससे टीम ने IPL में कई बार खिताब जीता धोनी का एक अनूठा क्षण 2011 के विश्व कप के फाइनल मैच में आया जब भारत ने श्रीलंका को हराने के लिए उत्रा चेन्नाई के स्टेडियम में खेले गए इस मैच के आखिरी बॉल पर जब भारत को चार रनों की जरूरत थी तो महेंदर सिंह धोनी ने आखिरी बॉल पर चक्का मारकर भारत को जीत दिलाई और समय के साथ खिलाडी की भूमिका में अध्वितियता दिखाई यह चक्का दुनिया भर में महेंदर सिंह धोनी को कैप्टन कूल बना देने वाला हिस्सा बन गया इंडियन प्रीमियर लीग आईपियल का जोरूरी हिस्सा बनने के बाद धोनी ने चैन्ने सुपर किंग्स CSK के कप्तान के रूप में भी अपनी कप्तानी और खेलने का हक साबित किया उनका आगे बढ़ता हुआ सफर और इंपैक्ट ने उन्हें क्रिकिट दुनिया में एक अनूठा स्थान दिलाया 2019 के वंडे विश्व कप में हुई एक दुखद घटना ने उनकी उच्चतम मानकों को टेस्ट किया जब उन्हें इंडिया के मैच में एक रन आउट होना पड़ा इस वाके ने हमेशा के लिए उन्हें दुखी कर दिया और उन्हें एक दुखद अनुभव दिलाया धोनी की एक तस्वीर ने इंटरनेट पर धूम मचा दी जब उन्हें कैंडी क्रश खेलते हुए कैमरे में देखा गया यह जवी ने धोनी की जवी को और भी बढ़ा दिया और कैंडी क्रश के डाउनलोड में भारी व्रिद्धी हुई MSD अपने मोबाइल फोन का सीमित उप्योग करने के लिए जाने जाते हैं उन्होंने सोशल मीडिया पर कम पहचान बनाई है और समय के साथ एक निजी जीवन की ओर ध्यान केंद्रित करने की प्राथमिक्ता दी है यह उनकी कड़ी मेहनत, अनुशासन और ध्यान की दृष्टी को दर्शाता है जिससे उन्होंने क्रिकेट में अपनी उपलब्धियों को हासिल करने में सफलता प्राप्त की है आज महेंद्र सिंह धोनी 42 KE हो गए है लेकिन वे अब भी 2024 के IPL के लिए तैयार है और अपने तैयारी में जुटे है हालां की वे अंतरराश्ट्रिय क्रिकेट से सन्यास ले चुके है आज 2030 विश्वकप के बाद सभी को यह अनुभाव हुआ है कि महेंद्र सिंह धोनी ने भारत को सभी समयों के सर्वश्रेष्ट कप्तानों में से एक बना दिया है धोनी की सीखें और उनकी अच्छाईयां सभी के लिए प्रेणा स्रोत है उनकी शीर्शकों की पैटर्नशिप, उनकी सफलता के पीछे का संगर्ष और उनका संबंध, खिलाडियों और उनके सहयोगियों के साथ इस पूरे सफलता के कहानी का हिस्सा है धोनी की प्रती हमारा कृतजिता और आभार बयान करना मुश्किल है धन्यवाद धोनी सर, अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि धोनी वो शक्स हैं, जिन्होंने स्टंप्स के पीछे रहते हुए मैच का रुख पलट दिया अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद